नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे साथ NewsroomPost लाइव में। मैं हूं प्रशांत भारद्वाज और मेरे साथ मौजूद हैं मेरे सहयोगी कुणाल। आज एक बहुत बड़ा दिन है, आज वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल है, वो मैच जिसका सभी लोगों को इंतजार था। सभी जब जिस दिन से ये वर्ल्ड कप शुरू हुआ उसी दिन से आ, लोगों के मन में ये सवाल था कि सेमीफाइनल में पहुंचने वाली चार टीमें कौन सी होंगी, और तमाम जो एक्सपर्ट थे, क्रिकेट एक्सपर्ट्स थे, जो आम लोग थे, सब अपनी राय रख रहे थे। कोई इंग्लैंड, साउथ अफ्रीका, न्यूजीलैंड और इंडिया को बता रहा था फेवरेट, कोई किसी टीम को बता रहा था, कोई किसी टीम को बता। तो इंग्लैंड तो क्वालिफाई नहीं कर पाई, इंग्लैंड तो बिल्कुल फिसड्डी इस बार खेली, लेकिन साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और इंडिया, ये चार टीमें ऐसी हैं इस बार जिनके बीच में वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल मुकाबले खेले जाएंगे। और आज भारत और न्यूजीलैंड एक बार फिर से चार साल बाद सेमीफाइनल में एक दूसरे के सामने खड़े हुए हैं। इससे पहले 2019 में यही दोनों टीमें थीं और अब चार साल बाद 2023 में एक बार फिर से भारत और न्यूजीलैंड का सेमीफाइनल मैच वर्ल्ड कप में आप सभी को देखने को मिलेगा और सभी को बहुत बेसब्री से इंतजार भी है इस मैच का। लेकिन उससे पहले आ, लोग ये भी जानना चाहते हैं कि आखिर मुंबई में जहां पर ये मैच हो रहा है वहां पर वानखेड़े स्टेडियम में किस तरह की पिच इस बार बनाई गई है, कितने वहां पर रन बन सकते हैं, किस तरह का मुंबई का मौसम का मिजाज है, वहां पर बारिश हो सकती है या नहीं हो सकती है, ड्यू फैक्टर आ सकता है या नहीं आ सकता मैच में, आ, मौसम कैसा रहने वाला है। इसके अलावा अगर मैच किसी कंडीशन में मान लीजिए कि पूरा नहीं हो पाता है तो फिर उसके बाद में रिजल्ट आखिर किस तरीके से मैच का निकल पाएगा कि अगर आ, कोई चीज़ अगर मान लीजिए, वैसे आ, मैं आपको ये पहले बता दूं कि मौसम का जो अनुमान बताया जा रहा है इस मुंबई में आज के दिन, वो आ, बिल्कुल साफ वहाँ का मौसम रहने वाला है। धूप जो है वो खिली रहेगी, हल्की सी धुंध जरूर छाई रहेगी आसमान में, लेकिन इसके अलावा बारिश की किसी तरीके की संभावना आज मुंबई में नहीं है। केवल एक प्रतिशत बारिश की संभावना है। ड्यू फैक्टर शाम को जरूर देखने को मिल सकता है, वहां पर ओस गिर सकती है, जिसके बाद फिर बल्लेबाजों को खासा मदद मिलेगी। लेकिन एक चीज और भी है कि वानखेड़े की जो पिच होती है, वहां की जो लाल मिट्टी होती है, वो दूसरी पारी में गेंदबाजों को शुरुआती 10 ओवर्स में, यानी कि जो पावर प्ले के ओवर्स होते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा मदद करती है गेंदबाजों को। आपको याद भी होगा कि भारत और श्रीलंका का मैच इसी मैदान पर खेला गया था और वहां पर श्रीलंका को 55 रनों पर ढेर कर दिया था, ऑल आउट कर दिया था भारतीय टीम ने। हम सभी ने वो मैच देखा था। और दूसरी पारी यहाँ पर आ, कोई भी टीम जो है वो खेलना नहीं चाहेगी और टॉस जो होगा वो इसलिए महत्वपूर्ण होगा कि वहां पर जो टीम टॉस जीतेगी वो कोशिश यही करेगी कि पहले बल्लेबाजी करने के लिए वो उतरें, क्योंकि बड़ा मैच है, सेमीफाइनल का महामुकाबला है, तो कोशिश यही होगी कि बल्लेबाजी करके अपने ऊपर किसी तरीके का प्रेशर ना आने दे। जो सामने वाली विरोधी टीम है उसके ऊपर जो स्कोर बोर्ड का प्रेशर है वो उस उसके ऊपर दूसरी टीम डालना चाहेगी। तो कुणाल हमारे साथ हैं और भी हम आपको मैच का अभी सूरत हाल बताएंगे, लेकिन उससे पहले कुणाल आपसे ये जानना चाहेंगे कि वर्ल्ड कप में और इसके अलावा भी ओडीआईज में न्यूजीलैंड के सामने हम हमेशा ये देखते रहे हैं कि भारत का प्रदर्शन थोड़ा सा ढुलमुल सा रहा है। मतलब हमने मैच जीते भी हैं, ऐसा नहीं है कि हमने मैच नहीं जीते हैं, लेकिन वर्ल्ड कप की जब बात आती है, आईसीसी इवेंट की जब बात आती है, तो 2019 में हम न्यूजीलैंड से हारे थे सेमीफाइनल में, वो दिल तोड़ने वाला धोनी का रनआउट आज भी सबको याद है। इसके अलावा 2021 में जो जो टेस्ट चैंपियंस ट्रॉफी हुई थी, जी हाँ, टेस्ट चैंपियंस की जो ट्रॉफी हुई थी वहां पर उसका फाइनल मुकाबला भी हम न्यूजीलैंड से वो टेस्ट मैच हार गए थे। तो न्यूजीलैंड का ये रिकॉर्ड रहा है कि भारतीयों का दिल वो हमेशा से तोड़ता रहा है। आज भारत उस रिकॉर्ड को जरूर तोड़ना चाहेगा। तो कुणाल, आपके पास जो आंकड़े हैं, जो रिकॉर्ड्स हैं, वो क्या कुछ कहते हैं? हालांकि रिकॉर्ड बनते हैं टूटने के लिए, लेकिन फिर भी आप हमारे दर्शकों को एक बार बताएं।
जी प्रशांत, देखिए जैसे अभी भारतीय टीम जो लगातार नौ मैच जो जीत कर अपना सफ़र बरकरार रखी हुई है एक तरह से, तो उसी चीज़ को आज उम्मीद सारे भारतीय फैंस कर रहे हैं कि आज भी टीम इंडिया उसी प्रकार का प्रदर्शन करे और फाइनल में अपनी जगह बनाए और ट्रॉफी उठाए एक तरह से। तो जैसे आप रिकॉर्ड्स की बात कर रहे थे, तो मैं आपको बता दूं कि जो भारतीय टीम और जो न्यूजीलैंड टीम जो वर्ल्ड कप में आपस में भिड़ी है, वो टोटल दस बार आपस में भिड़ी है। लेकिन यहाँ पे जो पलड़ा जो भारी है वो न्यूजीलैंड का भारी है। दस में से पाँच बार न्यूजीलैंड जीती है और एक चार बार इंडिया जीती है और एक का कोई नतीजा नहीं निकला है। मतलब देखा जाए तो वर्ल्ड कप में आमने सामने न्यूजीलैंड का थोड़ा सा पलड़ा थोड़ा भारी है, लेकिन वही जैसा आपने कहा है कि रिकॉर्ड्स बनते हैं टूटने के लिए, तो एक तरह से हम उम्मीद करेंगे कि आज ये टूटे एक तरह से। और एक और रिकॉर्ड्स की बात करें जैसे ओडीआई की, कि ओडीआई में अगर न्यूजीलैंड और भारत जो जितनी बार भी आपस में भिड़े हैं तो उसमें भारत का प्रदर्शन ज़्यादा अच्छा रहा है। ओडीआई ओडीआई में जब भिड़े हैं तो उसमें भारत का प्रदर्शन ज़्यादा अच्छा रहा है। तो एक आंकड़े हैं जैसे आपको बता दूं दर्शकों को कि ओडीआई में 117 मैच टोटल खेले गए हैं भारत और न्यूजीलैंड के बीच में, और 117 में से उनसठ बार भारत जीती है और और 117 में से 50 बार न्यूजीलैंड जीती है। तो देखा जाए तो भारत के इसमें आंकड़े काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं एक तरह से। और एक चीज़ और थोड़ा ध्यान देने वाली बात है कि ये जितने भी वर्ल्ड कप मैच हो रहे हैं, जो 50 ओवर के जो मैच होते हैं, इसमें जो बैटिंग फर्स्ट करता है या जो चेस करता है वो को मतलब उसका क्या आंकड़े हैं, उसके क्या आंकड़े हैं, वो भी थोड़ा दर्शकों को बता दूं। तो 117 जो मैच खेले गए हैं न्यूजीलैंड और भारत के बीच में, उसमें से देखा जाए तो जो भारत है वो 24 बार बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीती है, 24 बार बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीती है और 35 बार चेज करते हुए जीती है। तो यूं ही नहीं भारत को एक तरह से चेजिंग टीम कहा जाता है, जिसमें इतने बड़े प्लेयर हैं जैसे विराट कोहली, जिनको चेजिंग मास्टर कहा जाता है। तो भारत के इसमें आंकड़े कहीं ज़्यादा अच्छे हैं। और वहीं न्यूजीलैंड की बात करें तो न्यूजीलैंड 28 बार चेज करते हुए जीती है, अट्ठाईस और 22 बार बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीती है। तो यहाँ आंकड़ों के मतलब मुताबिक जो भारतीय टीम है उनका प्रदर्शन काफ़ी अच्छा है ओडीआईज में, लेकिन वर्ल्ड कप की जब बात आती है तो उसमें न्यूजीलैंड हमसे एक मैच में थोड़ा आगे है। मतलब 10 में से 5 बार न्यूजीलैंड जीती है और 4 बार भारत जीती है और एक का कोई नतीजा नहीं निकला है। ये है आंकड़े।
जी बिल्कुल आंकड़ों की आपने अभी पूरा तमाम जिक्र किया है कि चेज़ करते हुए जो है भारतीय टीम हमेशा अच्छा खेलती है, अच्छा प्रदर्शन करती है। हमारे साथ में आ, हमारी टीम में चेज मास्टर भी हैं विराट कोहली। इसके अलावा हमने देखा शुरुआत में जब वर्ल्ड कप शुरू हुआ था तो भारतीय टीम ने अपने शुरुआती चार पांच मैच चेज करते हुए जीते थे और फिर उसके बाद में जब हमने स्कोर बोर्ड पे अपना रन लगाए पहले बल्लेबाजी करते हुए, फिर उसके बाद में हमारे गेंदबाजों ने शानदार तरीके से भारत को जिताया। वहाँ पर इंग्लैंड जैसी टीम हो, चाहे वो दूसरी पाकिस्तान रही हो, चाहे वो जो भी टीम रही हो, वहाँ पर हमारा जो प्रदर्शन रहा वो लाजवाब रहा है। अभी तक नौ के नौ मैच जीतते हुए हमने एक भी मैच भारतीय टीम इस बार वर्ल्ड कप में हारी नहीं और उम्मीद भारतीय फैंस को यही है कि जो है दसवां मैच आज भारत जीते और फिर उसके बाद में ग्यारहवां मैच फाइनल जीतते हुए वो उस ऑस्ट्रेलिया की बराबरी कर ले जो 2003 और 2007 की ऑस्ट्रेलियन टीम हुआ करती थी, जिसमें रिकी पॉन्टिंग कैप्टन हुआ करते थे, एंड्रू साइमंड्स जैसे बल्लेबाज हुआ करते थे, मैथ्यू हेडन जैसे बल्लेबाज खतरनाक बल्लेबाजी करने वाले बल्लेबाज होते थे, गेंदबाज भी उतने ही खतरनाक होते थे जो डरा के दूसरे सामने वाली टीम को जीता करती थी। आज भारतीय टीम का रवैया भी बहुत हद तक उसी ऑस्ट्रेलियन टीम से मिलता जुलता हुआ नजर आता है और सेमीफाइनल का और फाइनल का नतीजा भारतीय फैंस यही चाहेंगे कि वो भी वैसा ही हो जैसा कि उस ऑस्ट्रेलियन टीम ने किया था। इसके अलावा भी वानखेड़े की जो पिच है उसके बारे में मैं थोड़ा कुणाल आपसे जिक्र करना चाहूँगा। rohitsharma जब कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए थे तो वो ये कह रहे थे कि ये मेरा ग्राउंड है, मैं बचपन से इस ग्राउंड पे खेल के बड़ा हूँ, पला बड़ा हूँ और वो सही बात है कि उनका होम ग्राउंड है हमारे कैप्टन का। तो ऐसे में उनका ये कहना था कि टॉस बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होने वाला, क्योंकि जब उनसे ये सवाल किया गया कि रोहित आप क्या मानते हैं कि टॉस बहुत ज़्यादा अहम होगा, क्योंकि अगर आपके पक्ष में मान लीजिए टॉस अगर नहीं उछला, न्यूजीलैंड अगर टॉस जीत जाएगा तो फिर जाहिर तौर पर वो पहले बल्लेबाजी करना चाहेंगे केन विलियमसन, तो अगर वो उतरते हैं तो फिर उसके बाद में आपके बॉलर्स के ऊपर कितना प्रेशर होगा और आप उसको कैसे मैनेज कर पाएंगे जो रन्स न्यूजीलैंड स्कोर बोर्ड पे लगाएगा। तो रोहित ने यही जवाब दिया कि देखिए ये मेरा होम ग्राउंड है, मैं यहाँ के बारे में बहुत अच्छे से वाकिफ़ हूँ, यहाँ की पिच से, यहाँ की मिट्टी से, और मैं जानता हूँ कि यहाँ पर टॉस बहुत ज़्यादा अहम नहीं होने वाला है। ड्यू फैक्टर को लेकर के जब उनसे कहा गया तो उन्होंने कहा कि देखिए ड्यू शुरुआत में आपको तंग करती है, परेशान करती है, लेकिन फिर उसके बाद में मैच जैसे जैसे आगे बढ़ता है तब तक अगर 10-15 ओवर आपने किसी तरीके से न्यूजीलैंड जैसी टीम को रोक लिया और विकेट्स, अर्ली विकेट्स आपने अगर गिरा लिए उनके शुरुआती 3-4 बैट्समैन अगर आउट कर लिए, तो फिर नतीजा आपके पक्ष में जाता है। तो
बिल्कुल प्रशांत, आपने सही बात कहा है कि शुरुआती विकेट्स पे ज़्यादा ध्यान देना देना पड़ेगा भारतीय टीम को। जैसे अगर पिछले मैच की बात करें इसी वर्ल्ड कप में जो न्यूजीलैंड के साथ हुआ था, तो उस मैच में भी भारतीय टीम चेज़ करते हुए ही जीती थी एक तरह से। रविंद्र जडेजा आखिरी तक टिके हुए थे, फिर शमी आए थे, तो चेज़ करते हुए जीते थे। लेकिन अगर वही बात है कि अगर सिक्का भारत के पक्ष में नहीं उछला उछला तो भारत में भारत के लिए कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, क्योंकि rohitsharma बखूबी कह रहे हैं कि उनका होम ग्राउंड है और ज़ाहिर सी बात है वो वहाँ पे बचपन से खेलते हुए आ रहे हैं, तो उनको मतलब उस ग्राउंड का चप्पे चप्पे का पता है कि कैसे बॉल उछलती है, कैसे सपाट पीछे है, क्या है सीम, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो सारे सब चीज़ों से वो वाकिफ़ है।
सीम कब होगी, बाउंस कब होगी, स्पिन कब होगी।
अब देखा जाए कि भारतीय गेंदबाजों पे सारा दारोमदार रहेगा एक तरह से। अगर बाई चांस गलती से अगर भारतीय पक्ष में सिक्का नहीं उछलता है तो जाहिर सी बात है न्यूजीलैंड पहले बैटिंग लेगी। अब न्यूजीलैंड बैटिंग लेगी तो जो न्यूजीलैंड के टॉप ऑर्डर से जैसे रचिन रविंद्र जो अच्छी खासी फॉर्म में दिख रहे हैं, ऊपर ऊपर से डेरिल मिचेल भी है जिन्होंने पिछले मैच में भारत के खिलाफ एक तरह से 130 रन की पारी भी खेली थी। तो जो भारतीय गेंदबाज है उन पे सारा दामोदार रहेगा, जिसमें से सबसे महत्वपूर्ण आते हैं आपके मोहम्मद शमी, जिन्होंने पिछले मैच में ही न्यूजीलैंड के खिलाफ पाँच विकेट भी लिए थे, यानी पंजा खोला था एक तरह से। मोहम्मद शमी पे पूरा दामोदार रहेगा, सिराज भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे और एक जो भारत का जो हुकुम का जो इक्का है जिसको हम कहते हैं बुमराह, उन पर भी एक तरह से सबकी निगाहें टिकी रहेंगी। और स्पिनर्स जो हैं, देखिए rohitsharma जो स्पिनर्स है अपना दस ओवर के बाद ही एक तरह से ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं। शुरुआत में वो फास्ट बॉलर्स का इस्तेमाल करते हैं ताकि जल्दी से जल्दी उनके विकेट्स गिरे, वहाँ पे स्विंग हो, बॉल स्विंग हो, तो एक तरह से फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा सबकी निगाहें टिकी रहेंगी। और वहीं बात करें स्पिनर्स, तो स्पिनर्स में आपके कुलदीप यादव है और एक जडेजा है, जिन जो एक तरह से कुछ ना कुछ तालमेल अपना अच्छा सा बिठा सकते हैं एक तरह से देखा जाए।
जी जी बिल्कुल। वानखेड़े में जो औसत स्कोर है पहली पारी का, जो फर्स्ट इनिंग होती है, वहां पर 261 रन का स्कोर है, जो पहले बल्लेबाजी करते हुए टीम है 261 रन। लेकिन हमने इस औसत स्कोर को भी बदलते हुए इस वर्ल्ड कप में देखा है और जितने मैच मुंबई में हुए, हमने वो इंडिया श्रीलंका का मैच रहा हो या उसके अलावा साउथ अफ्रीका का जो मैच था वो भी रहा हो, वहाँ हमने देखा कि साढ़े तीन सौ रन बने, तीन सौ चालीस रन बने और वहाँ पर उतने रन जो थे वो चेज नहीं हो पाए। तो हम ये जो अभी तक का जो रिकॉर्ड रहा है वानखेड़े का, वो ये बताता भी है कि चौदह मैच वहां पर जीते गए हैं पहले बल्लेबाजी करते हुए, और जो सेकंड जिस टीम ने बल्लेबाजी करी है, दूसरी पारी में खेली है, वहां पर तेरह मैच उस टीम ने जीते हैं जो दूसरी पारी खेलती है। तो आपको क्या लगता है कि मतलब देखिए टॉस महत्वपूर्ण नहीं होने वाला, एक तरीके से उसका फैक्टर उन्होंने नेग्लेक्ट भले कर दिया हो, लेकिन ये भी एक सच्चाई है कि अगर मान लीजिए आप पहले बॉलिंग करने के लिए उतरते हैं तो फिर आपके स्पिनर्स को वहां पर मदद मिल सकती है, क्योंकि वहां पर धूप रहेगी तो पिच ड्राई भी रह सकती है, तो वहां पर बॉल टर्निंग विकेट हो सकती है, थोड़ा सा कुलदीप को या जडेजा को मदद मिल सकती है वहां पर। लेकिन अगर आप सेकंड जो है अगर बॉलिंग करने के लिए आते हैं, आप न्यूजीलैंड अगर आपको चेज करती है, तो फिर उसके बाद में लाइट्स के अंडर में जो आपके तेज गेंदबाज हैं, बुमराह हैं, शमी हैं, सिराज हैं, ये बहुत अहम रोल अदा करेंगे, क्योंकि पहले जो दस ओवर होते हैं, ये वानखेड़े का रिकॉर्ड रहा है कि पहले के दस ओवर में तेज गेंदबाज सबसे ज्यादा विकेट लेते हैं, वहां पर तेज गेंदबाजों को सीम मिलती है, बाउंस भी अच्छा मिलता है और बॉल स्विंग भी होती है हवा में।
बिल्कुल, अब जैसे तेज़ गेंदबाजों की आपने बात की है तो हमारे पास तो एक तरह से तीन गेंद तेज़ गेंदबाज है, एक शमी हो गए, बुमराह हो गए और सिराज हो गए एक तरह से। लेकिन हमें नहीं भूलना चाहिए कि न्यूजीलैंड के पास भी तेज़ गेंदबाज है जिनको भी मदद मिल सकती है, जैसे आपके बोल्ट हो गए, साउदी हो गए और लॉकी फर्गूसन हो गए।
जी जी जी
तो यहाँ पे तेज़ गेंदबाजों का बोलबाला तो रहने वाला है एक तरह से। अगर ड्यू ना आता है, ना आए, मेरे ख्याल से आपने जैसे बताया है कि ड्यू का इतना फैक्टर रहने वाला नहीं है, तो यहाँ पे तेज़ गेंदबाजों को भी फ़ायदा मिल सकता है और एक तरह से स्पिनर्स को भी फ़ायदा मिल सकता है। लेकिन प्रशांत, आपसे एक चीज़ जानना चाहूँगा कि जैसे इंडिया के जो टॉप ऑर्डर हैं वो एक तरह से अभी देखा गया है कि बिल्कुल अपनी अच्छी खासी फॉर्म में नज़र आ रहे हैं। जैसे गिल है वो भी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, rohitsharma है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, एक तरह से वो मोस्ट हाईएस्ट रन स्कोरर में भी शामिल है rohitsharma। विराट कोहली की बात करते हैं, लेकिन न्यूजीलैंड की जब बात करते हैं तो न्यूजीलैंड के भी टॉप ऑर्डर वाले बल्लेबाज अपने अच्छी खासी फॉर्म में है एक तरह से इस वर्ल्ड कप में, और खासकर मैं बात करना चाहूँगा रचिन रविंद्र की। तो आपके अनुसार आपको क्या लगता है कि ये जो न्यूजीलैंड के जो टॉप ऑर्डर है वो भारतीय टीम के लिए थोड़ा समस्या खड़ा कर सकते हैं?
देखिए कुणाल, टॉप ऑर्डर का ही गेम होता है ओडीआई क्रिकेट जो होता है ना, वो टॉप ऑर्डर का ही गेम होता है। मिडिल ऑर्डर की जो बारी है वो बहुत कम आ पाती है। आपने पिछले मैच में देखा नीदरलैंड्स के खिलाफ इंडिया ने जब रन बनाने शुरू किए तो हमारे शुरुआती पाँच बल्लेबाजों ने जो है वो अर्धशतक जमाए, वहाँ पर पाँच नंबर तक के बल्लेबाजों ने। तो आ, हमेशा से, और आप ये देखेंगे कि जो टॉप रन स्कोरर्स इस बार इस वर्ल्ड कप में रहे हैं, सब के सब जो हैं वो पहले नंबर से लेकर के और चौथे नंबर पांचवें नंबर तक के बल्लेबाज हैं। तो मिडिल ऑर्डर जहां से शुरू होता है ना, वहां पर 40 ओवर तो वैसे ही निकल चुके होते हैं। तो 35-40 ओवर का गेम जब हो चुका है, फिर आपके मिडिल ऑर्डर को जब बल्लेबाजी का मौका मिलता है तो उनको तो सिर्फ फिनिशिंग टचेस कुछ देने होते हैं और पारी को जो है एक अंजाम तक पहुंचाना होता है। काम तो सारा आपको टॉप ऑर्डर को ही करना है। तो काम जो है वो इस मैच में भी जो आपने बिल्कुल सही कहा कि भूमिका rohitsharma और विराट कोहली की और शुभमन गिल की सबसे महत्वपूर्ण रहने वाली है कि पारी की शुरुआत वो किस तरीके से टीम को अच्छी शुरुआत दिलाएं। और फिर इसके अलावा बॉलिंग की भी अगर आप बात करेंगे तो बॉलिंग में भी एक ओपनिंग पार्टनरशिप होती है, जैसा कि हमने अभी तक देखा जो rohitsharma ने किसी तरीके का एक्सपेरिमेंट नहीं किया है और वो बहुत, इसमें उनकी तारीफ करनी पड़ेगी, बहुत अच्छी कप्तानी उन्होंने की है। क्योंकि अगर वो एक्सपेरिमेंट करते, वो ये देख रहे होते यार हम दस मैच तो, हम नौ मैच तो जीत गए या आठ मैच तो हम लगातार जीत ही गए ना, अब नीदरलैंड जैसी कमजोर टीम है तो थोड़ा एक्सपेरिमेंट करके देख लेते हैं क्या फर्क पड़ता है। लेकिन उन, उनकी ये सोच नहीं थी, उनकी बिल्कुल एक लीडर वाली सोच है और उन्होंने यही सोचा कि मैं कॉम्बिनेशन चेंज नहीं करूंगा। बुमराह के साथ अगर मैंने सिराज को खिला उतारना है बॉलिंग स्पेल में तो सिराज को ही उतारना है, बुमराह के साथ मैं शमी को फिर नहीं उतारूंगा। तो उन्होंने सिराज को ही मौका दिया है लगातार, और अभी भी वो ऐसा ही, आज के मैच में भी आप यही देखेंगे कि वो ऐसा ही करेंगे। और फिर जब ऐसा होगा, अगर वो सेकंड बॉलिंग हमें करने को मिलती है तो फिर एक बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता है, क्योंकि सिराज की जो बॉल है वो बहुत ज़्यादा तेज़ गति के साथ नहीं आती है, वो पुश बॉल को बहुत ज़्यादा नहीं करते। शमी जो है वो पुश करते हैं बॉल को, लेकिन सिराज उतना ज़्यादा पुश नहीं करते। इसी वजह से सिराज को शमी के मुकाबले स्विंग पावर प्ले के ओवर्स में ज़्यादा मिलती है।
बिल्कुल।
ये बिल्कुल सही कहा प्रशांत आपने। बस अब उस लम्हे, उस पल का इंतज़ार है जब दो बजे एक तरह से मैच स्टार्ट होगा। लेकिन प्रशांत, आप मैच के बारे में कुछ और अपडेट देना चाहेंगे कि एक तरह से?
जी जी। तो प्लेइंग इलेवन को लेकर के जहाँ तक बात अगर की जाए तो दोनों टीमों की जो प्लेइंग इलेवन है उसमें लगता नहीं कि कहीं बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। भारतीय अगर टीम की बात करें तो भारत भारत जो है वो rohitsharma, शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, केएल राहुल, सूर्यकुमार यादव, रविंद्र जडेजा, मोहम्मद शमी, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज। तो ये जो पूरी प्लेइंग इलेवन है भारतीय टीम में आपको कोई बदलाव देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि सारे के सारे खिलाड़ी हमारे बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। मिडिल ऑर्डर से लेकर के गेंदबाजी तक और टॉप ऑर्डर तक हर एक खिलाड़ी अपनी तरफ से अपना बेस्ट दे रहा है और यही वजह है कि अभी तक हमने कोई बदलाव नहीं देखा और अब सेमीफाइनल और अगर टीम फाइनल खेलती है तो फिर फाइनल में भी हमें शायद ही कोई बदलाव ऐसा देखने को मिले। न्यूजीलैंड की अगर बात करें तो न्यूजीलैंड की टीम में Devon Conway, Rachin Ravindra, Kane Williamson, Daryl Mitchell, Glenn Phillips, Tom Latham, Mark Chapman, Mitchell Santner, Tim Southee, Trent Boult और लॉकी फर्ग्यूसन। यहाँ पर जो भारतीय बल्लेबाजों के लिए चुनौती होने वाले हैं वो ये तीन गेंदबाज हैं, एक टिम साउदी, दूसरे ट्रेंट बोल्ट और तीसरे लॉकी फर्ग्यूसन। अगर इन तीनों के शुरुआती पावर प्ले के ओवर्स को rohitsharma और शुभमन गिल अच्छे से खेल करके निकाल गए तो फिर उसके बाद में सेमीफाइनल का वो प्रेशर भी उनके ऊपर से खत्म हो जाएगा और फिर एक अच्छे स्कोर की तरफ भारतीय टीम आपको बढ़ते हुए नजर आएगी अगर ये दोनों शुरुआत में विकेट्स को संभाल करके खेल लेते हैं और वहां पर रन्स जो हैं वो लगातार निकाल लेते हैं। तो कुणाल, मैं आपसे डेरिल मिशेल को लेकर भी जानना चाहूँ। डेरिल मिशेल ने लीग मैच में भारत के खिलाफ सेंचुरी बनाई थी और अब केन विलियमसन की भी टीम में वापसी हो चुकी है, तो ये दोनों कितनी बड़ी चुनौती पेश करेंगे भारतीय बॉलर्स के सामने और इनको निपटाना भारतीय बॉलर्स के लिए कितना जरूरी होगा जल्दी?
बिल्कुल प्रशांत, जो डैरिल मिचेल है, जैसे हमने पिछले मैच में देखा जब भारत और न्यूजीलैंड का जब मैच हुआ था तो उसमें हमने देखा था कि डैरिल मिचेल ने सेंचुरी मारते हुए 130 रन की पारी खेली थी, जो बहुत ही ज़्यादा उम्दा एक तरह से पारी देखी जाती है। अब आपने कहा कि इनको निपटाने का दारोमदार किस पे रहेगा, तो इनको निपटाने का दारोमदार तो एक तरह से भारतीय फास्ट बॉलर्स पे ही एक तरह से टिका रहेगा। उसमें से भी खासकर देखा जाए तो आपके मोहम्मद सिराज और बुमराह पर ज़्यादा निगाहें टिकी रहेंगी कि वो डैरिल मिचेल को किस तरह से गेंदबाजी करते हैं एक तरह। अब डैरिल मिचेल की बात करें तो वो उनकी प्रदर्शन की बात करें तो बाकी मैचों में भी उन्होंने अच्छा खासा प्रदर्शन किया है, लेकिन वो जो जिन्होंने उन्होंने जो अपनी विकेट जो ज़्यादा गवाई है वो फास्ट बॉलर्स पे ही एक तरह से ज़्यादा विकेट गवाई है डैरिल मिचेल ने। तो भारतीय फास्ट बॉलर्स के पास भी एक तरह से मौका है कि डैरिल मिचेल को उसी तरह से आउट किया जाएगा जाए जैसे लीग मैचेस में उन्होंने देखा है।
जी बिल्कुल, डेरिल मिशेल और केन विलियमसन को शुरुआती झटके न्यूजीलैंड को देना और ख़ास तौर पर इन दो बल्लेबाजों की विकेट को निकालना भारतीय गेंदबाजों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। और कहीं ना कहीं rohitsharma के दिमाग में भी ये बात ज़रूर चल रही होगी कि जो न्यूजीलैंड का टॉप ऑर्डर है उसको हमने अगर जल्दी निपटा दिया और उनको जल्दी पवेलियन का रास्ता दिखा दिया तो फिर उसके बाद में सेमीफाइनल का जो मैच है ये भारत की मुट्ठी में एक तरीके से आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं लगातार भारतीय बल्लेबाजों के भी परफॉर्मेंस की, तो विराट कोहली और rohitsharma जो टीम इंडिया की दिल और धड़कन कहे जाते हैं, इन दोनों का ही जो रिकॉर्ड है मुंबई में वानखेड़े स्टेडियम में, अगर आप उसे उठा करके देखेंगे तो विराट कोहली का रिकॉर्ड आपको अच्छा खासा नजर आता है। लेकिन rohitsharma अपना होम ग्राउंड होने के बावजूद भी अभी तक वानखेड़े स्टेडियम में कुछ ऐसी बहुत अच्छी बड़ी पारी नहीं खेल पाए हैं जिससे कि जिसकी उम्मीद भारतीय फैंस उनसे करते हैं। अभी वहाँ अभी तक उन्होंने चार वनडे मैचेस वहाँ पर खेले हैं और साढ़े बारह की औसत से केवल पचास रन ही वो वहाँ अपने होम ग्राउंड पर बना पाए हैं। और श्रीलंका के खिलाफ भी जो हमारा मैच वानखेड़े में हुआ था वहाँ पर चार रन बना करके कप्तान rohitsharma आउट हो गए थे। तो उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि rohitsharma ऐसे खिलाड़ी हैं, उस लेवल के खिलाड़ी हैं कि अगर वो बीस, पच्चीस, तीस ओवर तक मैदान पर टिक गए तो जिस तरह की फॉर्म में वो चल रहे हैं और लगातार पहली बॉल से ही अटैकिंग मोड में वो आ जाते हैं, वो वीरेंद्र सहवाग की याद दिलाते हैं जिस तरह पर सहवाग एक तरीके से खेला करते थे। तो अगर वो पच्चीस तीस ओवर में अगर टिक गए तो क्या आपको लगता है कि फिर भारतीय टीम चार सौ, साढ़े चार सौ का भी सोच सकती है?
आ, बिल्कुल प्रशांत, जैसे rohitsharma की बात करें तो ये एक ऐसे गेंद ऐसे बल्लेबाज हैं जो अगर टिक जाते हैं तो एक तरह से हम लोगों फैंस के अंदर उम्मीद रहती है कि ये सेंचुरी तो पक्का मारेंगे, और सेंचुरी के बाद भी हम सोचते हैं कि ये 200 तो पक्का मारेंगे, क्योंकि उनको डबल सेंचुरी वो एक तरह से आदी हो चुके हैं मारने के, ठीक है। तो अब जैसे आप रिकॉर्ड्स की बात कर रहे थे कि वानखेड़े में उनका रिकॉर्ड ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है, लेकिन जैसा आपने ही पहले कहा है कि रिकॉर्ड्स बनते ही हैं टूटने के लिए एक तरह से, तो अगर rohitsharma के इस वर्ल्ड कप की बात करें तो उन्होंने 9 मैच में 55 की औसत से 503 रन बनाए, मतलब एक तरह से उनका फॉर्म काफ़ी अच्छा है। हर मतलब औसत देखिए तो 55 का औसत है, तो वो रिकॉर्ड्स टूटेंगे इस बार वानखेड़े खेड़े में भी एक तरह से rohitsharma अच्छा प्रदर्शन करेंगे, सभी भारतीय टीम फैंस को उम्मीद है। और उनका, क्योंकि पूरे 9 मैचों में वो लगातार प्रदर्शन करते आ रहे हैं, ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल कि वो बिल्कुल खराब खेल रहे हैं, 2-3 मैच में 0 पे आउट हो रहे हैं, फिर एक में सेंचुरी मार रहे हैं, ऐसा नहीं है, हर मैच में वो लगातार परफॉर्म कर रहे हैं। तो इसलिए उम्मीद है कि इस मैच में भी rohitsharma अच्छा प्रदर्शन करेंगे और भारतीय टीम को जीत की दहलीज पर लेके जाएंगे।
जी जी बिल्कुल, ज़रूर इस, इस चीज़ पर नज़रें रहेंगी कि वो किस तरीके से, क्या उनका अप्रोच रहता है, क्योंकि लीग मैचेस का होना और आज सेमीफाइनल नॉकआउट मैचेस का होना, ये अपने आप में इन दोनों में चीज़ों में बहुत बड़ा अंतर होता है। आज ये बिल्कुल मायने नहीं रखता कि आप पिछले नौ मैचेस में कितना अच्छा खेलते हुए आए हैं। आज एक नया दिन है, नया मुकाबला है और मुकाबला भी कोई लीग वाला मुकाबला नहीं है, ये ये नॉकआउट मुकाबला है। आपकी एक गलती आपको इस पूरे टूर्नामेंट से बाहर कर देगी। और यही जो चीज़ है इससे ही संभल के भारतीय टीम को रहना होगा, क्योंकि अगर आज एक चूक भी हमारे ऊपर भारी पड़ सकती है, क्योंकि बीते 10 साल का इतिहास ये कहता है कुणाल कि हम लीग मैचेस में बहुत अच्छा खेलते हैं, बहुत शानदार प्रदर्शन करते हुए आते हैं। 2015 का जो वर्ल्ड कप था वहां पर भी हम सात मैचेस लगातार जीते थे और आठवां मैच हम ऑस्ट्रेलिया के सामने जाकर के बुरी तरीके से पिचानवे रनों से सेमीफाइनल में हारे थे। तो कहीं ना कहीं वो जहन में चीज़ें चल रही ज़रूर होंगी, लेकिन उनको नेगेटिवली नहीं लेना है, उनको पॉजिटिवली ये सोचते हुए लेना है कि हमको आखिर कैसे उस उस इतिहास को हमें बदलना है एक तरीके से, जो एक दशक से जो भूत भारतीय टीम के पीछे लगा हुआ है कि वो नॉकआउट मैचेस को नहीं निकाल पाते, नॉकआउट मैचेस में हमारा टॉप ऑर्डर, हमारे बल्लेबाज फेल हो जाते हैं, तो उस भूत से हमें हमें जो है उसको जरूर पछाड़ना है और उस उस चीज़ से हमें बाहर निकलना है। क्योंकि 2019 का जो सेमीफाइनल मुकाबला हुआ था तब भी यही न्यूजीलैंड थी, कप्तान केन विलियमसन ही थे, और आज भी यही न्यूजीलैंड है, कप्तान केन विलियमसन ही है। उस मैच में rohitsharma एक रन बनाकर आउट हो गए थे, केएल राहुल एक रन बनाकर आउट हो गए थे, विराट कोहली भी एक रन पर ही बहुत सस्ते में आउट हो गए थे। तो उन कड़वी यादों को ज़रूर भुलाना होगा भारतीय टीम को और आगे ज़रूर बढ़ना होगा। दूसरी चीज़ है, यहाँ पर मैं आपको एक एक करके थोड़ा चार वो गलतियाँ भारतीय टीम की बता रहा हूँ जो उन्होंने दो हज़ार उन्नीस के सेमीफाइनल में की थी और वही गलतियाँ आज उन्हें नहीं दोहरानी है, क्योंकि अगर आज उन्होंने इनमें से एक भी गलती दोहराई तो फिर भारतीय टीम का जो सफ़र है वो वर्ल्ड कप में यहाँ पर खत्म हो जाएगा और हम भारतीय फैंस का जो दिल है वो ज़रूर टूट जाएगा। तो इसलिए वो चीज़ें भी बतानी ज़रूरी हैं जो आपको नहीं करनी है। जैसे होता है ना, बचपन में बच्चों को सिखाते हैं कि हम डूज एंड डोंट्स क्या हैं, तो डूज तो भारतीय टीम के अभी तक हमने चर्चा कर ली, डिस्कस कर ली है, लेकिन अब थोड़ा डोंट्स पर भी हम करते हैं कि सबसे पहले तो भाई आपको टॉप ऑर्डर को टिक करके खेलना होगा, टॉप ऑर्डर को किसी तरीके का प्रेशर नहीं लेना होगा, क्योंकि जब पारी की शुरुआत होगी, आप चाहे पहले बल्लेबाजी करें चाहे दूसरे पारी में बल्लेबाजी करें, आपके ऊपर प्रेशर तो ज़रूर रहेगा। आप उस प्रेशर को कैसे हैंडल करते हैं ये देखने वाली बात होगी। और जैसा कि rohitsharma ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि भाग्य हमेशा बहादुरों का साथ देता है, तो बहादुर आपको बन के दिखाना पड़ेगा, खुद को साबित करना पड़ेगा। दस साल तक आप नॉकआउट मैचेस में बहादुर साबित नहीं हो पाए हैं और यही सबसे बड़ी कमी है जिसको आपको दुरुस्त करना है। तो आज भारतीय टीम के सामने ये बहुत बड़ी चुनौती होगी। और दूसरी सबसे बड़ी होगी टॉप ऑर्डर के बाद में कि खराब फील्डिंग की गलतियों को सुधारना। 2019 में हमने देखा था कि rohitsharma ने ही पिछले विश्व कप में 2019 के लीग मैचों में चार कैचेस ड्रॉप किए थे, जबकि न्यूजीलैंड की टीम की जो फील्डिंग थी वो बहुत ज़बरदस्त रही थी। वो रनआउट भी आपको याद होगा धोनी का, उससे पहले भी न्यूजीलैंड की टीम ने लगातार चौके भी बचाए, कैचेस भी नहीं छोड़े, बहुत टाइट फील्डिंग की थी। इसके अलावा टॉम लैथम और जिम, जिमी नीशम ने केएल राहुल और दिनेश कार्तिक का बड़ा शानदार कैच उस मैच में लपका था। और मार्टिन गप्टिल गेम चेंजर बनकर आए थे, जिन्होंने डायरेक्ट हिट से एम एस धोनी को रन आउट किया था। वो सब कुछ आपको आज भी जहन में ताज़ा ज़रूर होगा। तो खराब फील्डिंग की गलतियों से हमें सबक लेना है, उससे बच के रहना है। तीसरा, जो हमने पिछली बार गलती की थी, जो अब नहीं दोहरानी, वो ये है कि शॉट सिलेक्शन का सही इस्तेमाल। पिछले विश्व कप में भारत का जो टॉप ऑर्डर था उसके फेल हो जाने के बाद में ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या ने टीम की पारी को संभालने का काम किया था और दोनों ही बल्लेबाजों ने बत्तीस बत्तीस रन बनाए, लेकिन खराब शॉट खेलने की वजह से ये दोनों खिलाड़ी जल्दी आउट हो गए और फिर मिचेल सेंटनर ने दोनों ही विकेट झटके थे। ऐसे में इस बार भारतीय टीम के खिलाड़ियों को शॉट सिलेक्शन का सही इस्तेमाल करना होगा, जैसा कि अभी तक हम नौ मैचेस में देखते हुए आए हैं। बहुत अच्छे अच्छे शॉट शॉट जो हैं वो हमारे बल्लेबाजों ने खेले हैं और इस मैच में भी शॉट सिलेक्शन के ऊपर ध्यान रखना होगा। चौथी बड़ी चीज, युजवेंद्र चहल वाली जो गलती जो 2019 में हुई थी उसको नहीं दोहराना है कुलदीप जडेजा की जोड़ी को। हुआ क्या था कि पहला विकेट एक रन के स्कोर पर मार्टिन गप्टिल ने हासिल किया था, लेकिन चहल कंट्रोल नहीं कर सके और उन्होंने 10 ओवर्स में ही तिरसठ रन देकर सबसे महंगे गेंदबाज वो साबित हुए थे। और इसके अलावा पिछली बार भारत ने न्यूजीलैंड को दो सौ उनतालीस रन के स्कोर पर रोक दिया था, जिसमें भुवनेश्वर कुमार ने उस वक्त तीन विकेट लिए थे और बुमराह, हार्दिक, जडेजा, चहल को एक एक सफलता मिली थी। और चहल जो थे वो सबसे महंगे गेंदबाज साबित हुए थे, तिरसठ रन उन्होंने लुटाए थे। तो इस बार स्पिनर्स को खासा ध्यान देना है, क्योंकि कुणाल एक बड़ा फैक्टर ये भी है कि वानखेड़े की बाउंड्री बहुत छोटी होती है और वहां पर बल्ले पर बॉल बहुत आसानी से आती है। एक बार अगर पिच पुराना हो गया, गेंद पुरानी हो गई, तो फिर उसके बाद में बल्लेबाज वहां पर ताबड़तोड़ रन बरसाते हैं। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमारे स्पिनर्स का अच्छा इस्तेमाल जो है वो ज़रूर करना होगा कप्तान को, और चाहे वो जडेजा हो, चाहे कुलदीप हो, चाहे फिर वो ऑफ स्पिन। तो अब हमने देखा कि और भी कई खिलाड़ी हमारे नौ के नौ खिलाड़ी बॉलिंग करने के लिए आ गए थे। तो जिस भी गेंदबाज का इस्तेमाल rohitsharma करें, इसमें यह ज़रूर ध्यान रखना होगा कि वो गेंदबाज अपने ही स्ट्रॉन्ग पॉइंट पर गेंदबाजी करे। अगर विकेट टर्निंग विकेट है तो टर्निंग विकेट के हिसाब से गेंदबाजी होनी चाहिए, अगर स्लो विकेट है, धीमा विकेट है, तो फिर उस हिसाब से गेंदबाजी को कंट्रोल किया जाना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें वो हमने आपको बताई जो इस बार भारतीय टीम को नहीं करनी है। अगर ये चारों जो टिक मार्क कॉलम है उनको भारतीय टीम टिक कर लेगी तो फिर उसके बाद में वर्ल्ड कप हमसे बहुत ज़्यादा दूर नहीं रह जाएगा और फाइनल का टिकट जो है वो टीम इंडिया हासिल कर लेगी। और पिच के बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा कुणाल आपसे से भी डिस्कस करना चाहूँगा कि पिच के बारे में ये कहा जा रहा है कि बीसीसीआई का जो टीम, हमारा टीम मैनेजमेंट और बीसीसीआई दोनों ने ही मुंबई के क्रिकेट एसोसिएशन से ये वहाँ के जो स्टेडियम की जो मैनेजमेंट संभालने वाली जो कमेटी है उससे कहा था कि पिच हमें स्लो चाहिए, धीमी विकेट चाहिए। तो धीमी विकेट मांगने के पीछे क्या मतलब आप मकसद देख रहे हैं कि अगर मान लीजिए स्पिनर्स फ्रेंडली पिच बनती है तो फिर उसके बाद में क्या भारतीय टीम ने जैसा कि चेन्नई में ऑस्ट्रेलिया के सामने किया था, क्या वैसा प्रदर्शन दोहराना चाहते हैं? लेकिन ये दोधारी तलवार भी साबित हो सकती है कि धीमी विकेट कहीं भारतीय बल्लेबाजों को लेने के देने ना पड़ जाए।
बिल्कुल, जैसा कि आपने कहा है कि उनको स्लो विकेट चाहिए, एक तरह से धीमी विकेट चाहिए, ताकि जिसके स्पिनर्स को ज़्यादा थोड़ा मदद मिल सके। जैसे स्पिनर्स की बात करें तो हमारे पास तो रविंद्र जडेजा और कुलदीप यादव ही है एक तरह से। क्योंकि कुलदीप यादव का हमने देखा है कि कुलदीप यादव भी ना काफ़ी अच्छा खासा प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि न्यूजीलैंड में भी स्पिनर है कि जैसा आपके माल मा, देखें कि ग्लेन फिलिप्स डालते हैं, बॉल डालते हैं, और आपका मिचेल सेंटनर भी सेंटनर भी बॉल डालते हैं। तो आपने सही कहा एक तरह से कि दो धारी तलवार भारत के लिए साबित हो सकती है, जिसमें भारतीय बल्लेबाजों के लिए भी दिक्कत पैदा कर सकती है एक तरह से, पर लेकिन वहीं देखा जाए तो न्यूजीलैंड के लिए भी सेम ही चीज़ है कि न्यूजीलैंड के लिए भी एक तरह से दो धारी तलवार साबित हो सकती है वो चीज़।
जी बिल्कुल, न्यूजीलैंड को भी नुकसान पहुंच सकता है उससे भारतीय, ये तो देखिए प्रेशर प्रेशर को एब्जॉर्ब करने वाली बात है। जो जितना अच्छा प्रेशर को एब्जॉर्ब कर लेगा और उस विकेट को समझते हुए उसका जितना बेहतर इस्तेमाल जो भी टीम कर पाएगी वही टीम जो है वो मैच निकाल करके ले जाएगी। तो ये देखने वाली बात ज़रूर होगी। तो फिलहाल हमारे साथ इस खास पेशकश में अभी के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी ये पेशकश पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो ज़रूर कर लें, क्योंकि वर्ल्ड कप के जो अपडेट्स हैं वो लगातार हम अभी तक आपको देते हुए आ रहे हैं और आगे भी फाइनल वाले दिन तक भी हम आपको वर्ल्ड कप के अपडेट्स लगातार देते रहेंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। नमस्कार।